नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में और आज हम लोग बात करने वाले हैं नंबर सिस्टम में। तो नंबर सिस्टम बेटा बहुत ही वास्ट एक चैप्टर है जिसमें से आज हम एक पार्ट की बात करेंगे जिसे हम लोग कहते हैं यूनिट डिजिट यानी इकाई की संख्या। यूनिट डिजिट का इकाई की संख्या एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, क्योंकि कई बार सिंप्लीफिकेशन के सवाल सिर्फ आप इकाई की संख्या देखकर बता देते हैं, कई बार इन पर बेस्ड डायरेक्टली सवाल आपके एग्जाम में आ जाते हैं। तो ये क्या है और कैसे इसे सॉल्व करते हैं, आइए चलकर समझते हैं। ठीक है, तो यूनिट डिजिट या इकाई की संख्या, अगर मैं कहीं पर भी कोई एक नंबर लिखता हूं यानी कोई संख्या लिख रहा हूं, मान लीजिए seven eight, seven two eight nine, seven two eight nine में जो भी डिजिट आपके वंस पर आए यानी आखिरी जो संख्या होगी इसे हम इकाई या यूनिट डिजिट कहते हैं। ठीक है, अब यहां पर इस पर बेस बहुत तरीके के सवाल आते हैं, जैसे जैसे सवाल आएंगे वैसे वैसे हम उन्हें कर कर समझते रहेंगे। एक चीज याद रखिएगा, अगर मैं कभी भी आपके सामने कोई नंबर 7298 जैसे मैंने लिखा, इसमें मैं अगर फोर टू ऐड कर दूं, सिर्फ ऐड करना है, इसका मतलब मुझे क्या करना है, ये जो इकाई के अंक हैं सिर्फ उन्हें ऐड करना है, बाकी से हमें मतलब नहीं है, क्योंकि मुझसे क्या पूछा जा रहा है, इकाई की संख्या यानी यूनिट डिजिट। अगर यहां पे कितने भी नंबर होते, मान लीजिए 12, यहां पे लिखा होता है 123, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ इकाई के अंक ऐड करने हैं, 8 और 2 10, 2 12, 3 15, यानी इकाई की संख्या हो गई 5। बाकी आगे कुछ भी आए हमें उससे मतलब नहीं है, हमें सिर्फ किससे मतलब होगा, इकाई की संख्या से मतलब होगा। सेम केस आपका मल्टीप्लिकेशन में भी चलेगा बच्चों, सेम केस किसमें चलेगा, मल्टीप्लिकेशन में भी चलेगा। यानी अगर मैं यहां पर आपके सामने लिख दूं तेईस इंटू बारह, मैंने आपके सामने लिखा तेईस इंटू बारह, तो मुझे कुछ दिमाग नहीं लगाना, मुझे सिर्फ एक चीज से मतलब है, इकाई की संख्या। तो मैं तीन इंटू दो कर देता हूं और ये हो जाता है छह, तो इकाई की संख्या हो जाएगी इस केस में छह। इतनी बात आप सबको क्लियर हो गई होगी। तो बढ़ते हैं सवालों की तरफ और देखते हैं इस पर बेस किस प्रकार के सवाल आपको देखने को मिलते हैं बच्चों। तो पहला सवाल ये रहा आप सभी के सामने। अब यहां पे कह रहे हैं find the unit digit of 217 plus 643 plus 576, यानी मुझे ये तीन नंबर्स की इकाई की संख्या निकालनी है, तो मुझे किससे मतलब है, मुझे सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब है। तो मैं क्या करूंगा, सात प्लस तीन दस प्लस छह, यानी छह ही बचेगा। दस का मतलब क्या हो गया, इकाई की संख्या जीरो, जीरो में कुछ भी ऐड करूं तो वही वैल्यू आती है, तो इसको छोड़ दिया, छह बचा, छह मेरी इकाई की संख्या हो गई, तो आंसर आ गया ऑप्शन सेकंड। आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन सेकंड सिक्स।
बात क्लियर? तो हमने सिर्फ इकाई की संख्या को यहां ऐड किया। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और देखते हैं अगला सवाल क्या है आप सभी के लिए। ठीक है, तो अगला सवाल ये आ गया आप सभी के लिए, इसका क्या है जवाब। वीडियो को पॉज करें, ट्राई करें, बहुत सिंपल से सवाल लग रहा है तो एक बार वीडियो को पॉज करें और सॉल्व करने का प्रयास करें। चलिए उम्मीद करते हैं अभी तक आप सभी का जवाब आ चुका होगा। अगर आप सभी का जवाब माइनस दो आ रहा है और माइनस दो कभी यूनिट डिजिट नहीं हो सकती और आप परेशान हो गए कि ये तो कॉन्सेप्ट गलत हो गया, तो कोई बात नहीं, कॉन्सेप्ट कैसे सही होगा वो हम आपको बताएंगे। और अगर इसके अलावा कुछ और आंसर आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, देखते हैं वो आंसर इनमें से सही है या नहीं। चलिए अगर मैं इस केस की बात करूं तो मुझे यहां पे दिख रहा है आठ, मैंने कहा ये भी माइनस आठ, ये भी पॉजिटिव आठ, ये आपस में कैंसिल आउट। अब मेरे पास बचा तीन प्लस दो पांच और यहां से आया माइनस का सात, तो पांच में से सात गया और मेरे पास बचा माइनस का टू। अब मुझे पता है इकाई की संख्या नेगेटिव दो तो थोड़ी ना हो सकती है, इकाई की संख्या नेगेटिव दो नहीं हो सकती है। तो आपके मन में आता है नेगेटिव दो हो ही तो क्या हुआ, दो तो है, वही आंसर हो जाएगा। अगर ऐसा आपके मन में आ रहा है तो बिल्कुल गलत। अगर ये माइनस टू आ रहा है इसका मतलब आपको क्या करना है, दस में से ये दो हटा देना है, आठ। क्या करना है, कैरी ले लिया, लेते हैं ना हम लोग, तो वही एक तरीके से हमने कैरी ले लिया, जीरो था, जीरो यानी दस हो जाएगा कैरी आने पर, और दस में से दो चला कर मेरे पास बचेगा आठ, तो आठ मेरा सही जवाब होगा, यानी option second eight is the right answer बच्चों। सही है। तो अगर कभी भी आपके पास सॉल्व करने पर इकाई की संख्या नेगेटिव आ रही हो तो आप क्या करेंगे, आप उसे दस में से माइनस कर देंगे, और जैसे ही आप दस में से उसे माइनस करेंगे आपके पास पॉजिटिव वैल्यू आएगी, और पॉजिटिव वैल्यू जो होगी वो आपका आंसर। ठीक है, मतलब दस में से माइनस करने का मतलब ये नहीं है कि दस माइनस दो तो माइनस दो माइनस दो प्लस करके दो बारह बता दो, ना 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 ना, दस में से जो भी आपकी वैल्यू आ रही है नेगेटिव आ रही है उसको एज इट इज रख दो, माइनस टू हो जाएगा, ये कहने का मतलब था। ठीक है, मैं बोला दस में से वो वैल्यू हटा दो ना, दस में माइनस इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी लगा, यानी जो नंबर आपका नेगेटिव आ रहा है वो दस में से माइनस करने को कह रहा हूं, नंबर मैग्नीट्यूड, सिर्फ मैग्नीट्यूड माइनस करने को कह रहा हूं, साइन का फिर रोल नहीं रहेगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मल्टीप्लिकेशन में आ जाए, मैंने अभी आपको बताया मल्टीप्लिकेशन में आएगा तो सिर्फ मुझे इकाई की संख्या से मतलब रह जाएगा, तब मुझे सिर्फ किसके मत, से मतलब रह जाएगा, इकाई की संख्या से मतलब रह जाएगा। तो मैं इसे कैसे करूंगा, एक इंटू दो इंटू तीन इंटू चार। तो यहां पे आप देखेंगे फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा twenty four, twenty four multiply by one 24 ही रहेगा, तो 24 से इकाई की संख्या आ गई 4। 24 से इकाई की संख्या क्या आ गई मेरे पास? 4, यानी option third 4 is the right answer, यानी option third fourth is the right answer. सही है बच्चों, इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी मेरे ख्याल से। आपको क्या करना होता है, सिर्फ इकाई की संख्या को मल्टीप्लाई करना होता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं उसमें क्या है आप सबके लिए। चलिए इसको भी वीडियो को पॉज करिए और सॉल्व करने का प्रयास करिए। उम्मीद करेंगे इन सब का आप सभी का आंसर इसका बड़े आसानी से आ गया होगा, लेकिन हम इसे और जल्दी करना सीखेंगे। कैसे? अगर आप इसे सॉल्व कर रहे होंगे तो आप कह रहे होंगे दो इंटू तीन इंटू पांच इंटू सात, फिर आपने क्या किया होगा, दो तिया छह, छह इंटू पांच तीस, तीस इंटू सात दो सौ दस, यानी जीरो। इतना लंबा नहीं करना। एक सिंपल सी कंडीशन याद रखिए कि पांच अगर आपको कहीं पर भी इकाई की संख्या में दिख रहा है मल्टीप्लिकेशन में, पांच आपको इकाई की संख्या में कहीं भी दिख रहा है मल्टीप्लिकेशन में, तो आपके दिमाग में सबसे पहली बात क्या आती है कि अगर इस पांच के साथ कहीं पर भी इवन वैल्यू आ रही है, पांच के साथ कहीं पर भी इवन वैल्यू आ रही है, तो वो जीरो बना देगी, इकाई की संख्या वो जीरो बना देगी। क्यों बना देगी? क्योंकि हमको पता है पांच इंटू दो होता है दस, और फिर zero multiply by anything always gives zero, zero multiply by anything always gives zero. तो हमें क्या पता चला कि अगर यहां पे बारह और पंद्रह है, यानी दो इंटू पांच ये दस हो जाएगा, फिर बाकी चीजों से मतलब ही नहीं है, आंसर जीरो ही आएगा। इसके अलावा अगर आपके पास पांच है और सारे number, all numbers, rest of all the numbers are odd, बचे हुए सारे नंबर ऑड है, तो आपको पता है इकाई की संख्या पांच होगी। देखो एक सिंपल सी बात याद रखना, पांच में अगर आप इवन नंबर मल्टीप्लाई करते हो तो वो आपको जीरो देता है और zero multiply by anything zero होता है, और पांच में अगर आप ऑड नंबर मल्टीप्लाई करते हैं तो वह हमेशा पांच ही देता है और पांच मल्टीप्लाई बाय पांच फिर से पांच ही आता रहता है। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट अगर आपको याद है तो आप इस सवाल में जैसे ही इवन नंबर और पांच को देखेंगे आप आंसर जीरो यानी ऑप्शन टू टिक कर देंगे। क्लियर? अगला सवाल, अगला सवाल सेम उसी प्रकार का है। अब इसका आंसर आप देखकर बता सकते हैं कि पांच आया है, पांच तो आया है, कोई भी इवन नंबर नहीं है चारों में, कोई भी इवन नंबर नहीं है चारों में, पांच भी आया है, यानी पांच में सारे ऑड हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? पांच। पांच के साथ सारे ऑड नंबर मल्टीप्लिकेशन में आए हैं, यानी कि आपका उत्तर जो है वो हो जाएगा पांच। अगर एक भी इवन होता तो जीरो हो गया, और अगर एक भी इवन नहीं दिख रहा है तो पांच हो गया। दोनों केस आपको क्लियर हो गए होंगे यहां पर अभी तक, उम्मीद करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो भैया, अब ये सवाल आ गया, इसमें क्या है, प्लस मल्टीप्लाई माइनस सब आ गया। हम लोग को क्या टेंशन है, हमें प्लस भी करना आता है, माइनस भी करना आता है, मल्टीप्लिकेशन भी आता है, कॉन्सेप्ट तीनों आते हैं, तो हम इजीली इसे सॉल्व कर सकते हैं। देखो अब पांच के साथ ऑड नंबर है तो मुझे पता है यहां से पांच आएगा, यहां मुझे पता है पांच आएगा, और ये प्लस दो माइनस सात, तो पांच प्लस दो सात और माइनस सात, यानी इकाई की संख्या हो गई जीरो। पांच प्लस दो सात माइनस सात, इकाई की संख्या हो गई जीरो, यानी कि option second is the right answer. Option second is the right answer. आप सबने इसे बेहतरीन तरीके से कर लिया होगा, ये मुझे उम्मीद है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे लिखा है कि यूनिट डिजिट पर एक्सपोनेंशियल हो, यानी कोई पावर हो, तो यहां पर एक चीज याद रखिएगा कि एक साइक्लिसिटी होती है पावर की। पावर की साइक्लिसिटी क्या है कि कुछ पावर के बाद पावर्स अपने जो यूनिट डिजिट्स है वो रिपीट करने लगती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पे लिखता हूं दो की पावर एक तो दो, दो की पावर दो तो चार, दो की पावर तीन तो आठ, दो की पावर चार तो सोलह, दो की पावर पांच तो बत्तीस। अब देखिए क्या हुआ, पहला टर्म और पांचवें टर्म की इकाई की संख्या सेम है। आप आगे भी देख सकते हैं, टू की पावर सिक्स, टू की पावर सिक्स कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी फोर, देखिए सेम आ गया। फिर टू की पावर सेवन वन ट्वेंटी एट, फिर सेम आ गया। टू की पावर एट टू फिफ्टी सिक्स, फिर सेम आ गया। और टू की पावर नाइन पांच सौ बारह, फिर सेम आ गया। यानी हर चौथी डिजिट के बाद ये अपने आप को रिपीट कर रहा है, और ये ऐसा इसी में नहीं सब में होता है। तो थ्री की पावर वन थ्री, थ्री की पावर टू नाइन, थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन, थ्री की पावर फोर एट्टी वन और थ्री की पावर फाइव टू फोर्टी थ्री। देखिए रिपीट करने लगा, ये अपने आप को क्या करने लगा, रिपीट करने लगा। थ्री की पावर सिक्स सेवन ट्वेंटी नाइन फिर से रिपीट होने लगा। तो ये जो होता है ये साइक्लिसिटी है आपकी डिजिट्स की। अब देखो यहां पे मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, आप उसे याद रख सकते हैं कि अगर जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है, यही दस नंबर होते हैं। इकाई की संख्या अगर एक है, दो है, तीन है, चार है, चार तक अभी मैंने देखा रिपीट करता है, मैक्सिमम आपकी साइक्लिसिटी चार ही चलती है। साइक्लिसिटी चलती है one two four, one two four पे चलती है, यानी या तो एक ही नंबर अपने आप को हर बार रिपीट करेगा, जैसे जीरो के केस में जीरो पे कुछ भी पावर हो इकाई की संख्या फिर हमेशा जीरो ही आती है। वन पे कुछ भी पावर हो इकाई की संख्या हमेशा वन ही आएगी, यानी अगर आपकी यूनिट डिजिट वन है उस पर कुछ भी पावर चली हो हमेशा वन आएगा। टू के केस में इकाई की संख्या पावर वन होगी तो दो, पावर दो होगी तो चार, पावर तीन होगी तो आठ, पावर चार होगी तो छह।
तीन के केस में तीन, नौ, सात और एक। चार के केस में चार, छह, चार, छह। तो आप देखिए ये इधर इधर साइक्लिसिटी वन चल रही थी, इधर इधर साइक्लिसिटी चार चल रही है कि चार के बाद रिपीट करना, यहां पर आपकी साइक्लिसिटी दो चल रही है, चार छह चार छह, यानी हर दूसरे टर्म के बाद वैल्यू रिपीट करने लगी। पांच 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 पांच, ये भी सेम सिंगल साइक्लिसिटी है, यानी सब पे सेम वैल्यू आ रही है। छह के केस में भी, सात के केस में सेवन नाइन थ्री वन, आठ के केस में आठ चार दो छह, नौ के केस में नौ एक नौ एक। तो हमें क्या पता चला, सिंगल साइक्लिसिटी वाले आपके केस है जीरो वन फाइव और सिक्स, जबकि दो साइक्लिसिटी वाले टर्म है नौ और चार, इनकी साइक्लिसिटी क्या है दो, और बाकी सबकी क्या हो जाती है चार हो जाती है साइक्लिसिटी। अगर ये वैल्यूज आपको याद है तो आप बहुत आसानी से वैल्यूज सॉल्व कर सकते हैं यूनिट डिजिट का केस में। जैसे इनके कुछ स्पेशल केस है, आप उन्हें भी याद कर सकते हो, फिर आपका एग्जाम में ये सवाल सॉल्व करना और आसान हो जाएगा। देखते हैं कैसे। पहला केस जीरो वन फाइव सिक्स के लिए हमेशा जीरो वन फाइव सिक्स ही आता है। क्या कहा, साइक्लिसिटी इनकी वन है और ये अपनी ही वैल्यूज को रिपीट करते हैं। तो हमें पता है अगर मैं लिखता हूं दस की पावर एन तब भी इकाई की संख्या जीरो होगी। अगर मैं लिखता हूं यहां पे मान लीजिए ग्यारह की पावर एन, इकाई की संख्या इस केस में भी वन होगी। अगर मैं यहां पे लिखता हूं वन ट्वेंटी फाइव की पावर एन, तो यहां पर भी इकाई की संख्या पांच ही होगी, क्योंकि पांच पे कुछ भी पावर आए। यहां पे अगर मैंने लिखा मान लीजिए छत्तीस और छत्तीस की पावर एन, तो यहां पे इकाई की संख्या छह हो जाएगी, इन डिपेंडेंट ऑफ कोई भी पावर हो। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। पहला स्पेशल केस, तो कौन कौन से, जीरो वन फाइव सिक्स, ये चार नंबर है। अगर फोर की बात हो रही है, फोर की बात करें तो यहां पे आपको पता है इसकी साइक्लिसिटी दो है। चार की पावर एक पर चार आता है, चार की पावर दो पर छह आता है, चार की पावर तीन पर चार आता है, चार की पावर चार पर छह आता है। यानी जब पावर ऑड है, एक तीन ऑड है, विषम है, जब क्या है घातांक क्या है विषम है तो हमेशा चार आएगा, और जब घातांक यानी पावर इवन है तो आपका छह आएगा। पावर ऑड है तो आपका चार आएगा, पावर इवन है तो छह आएगा। ऐसे याद कर लो, फोर पावर वन फोर, फोर की पावर टू सिक्सटीन, तो छह, बस चार और छह, चार और छह। अगर पावर ऑड है तो चार, पावर इवन है तो छह। चलिए इसी तरीके से नौ का केस भी चलेगा, क्योंकि उसकी भी साइक्लिसिटी क्या है दो है। तो नौ के केस में क्या हो जाएगा, नौ की पावर एक नौ, नौ की पावर दो एक। यानी जब भी इस पे विषम है, यानी 9 की पावर अगर ऑड है तो हमेशा इकाई की संख्या 9 आएगी, और 9 की पावर अगर सम है यानी इवन है तो 9 की इकाई की संख्या इस केस में हमेशा 1 आएगी। सिंपल केस है दोनों। यहां पे भी आप ऐसे याद रख सकते हैं, 9 की पावर 1 9 होता है, 9 की पावर 2 81 होता है, तो 9 और 1 के ही केस में यहां पर वैल्यूज चलेंगी बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली कंडीशन की तरफ, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है आप सभी के लिए। क्या कहा जा रहा है, if a number is in form of a की पावर 4 है, ए की पावर 4 एन, यानी कि अगर मैंने यहां पे लिख दिया है 2 की पावर 8, तो ये 8 क्या है, 4 इंटू दो के फॉर्म में है, ठीक है। तो अगर ए की पावर 4 एन के फॉर्म में है, अगर यहां पर इवन नंबर है, संख्या क्या है, इवन है, जैसे अभी मैंने लिखा ना 2 की पावर 4 इंटू दो, तो अगर ये इवन नंबर है तो इकाई की संख्या 6 ही आएगी हमेशा, हमेशा क्या आएगी, 6 आएगी, एक्सेप्ट यूनिट डिजिट 0 हो, क्योंकि 0 के केस में हमेशा 0 आता है। इसी प्रकार से अगर यहां पर ये ऑड होता यानी 3 की पावर 8 होता, तब इकाई की संख्या हमेशा 1 आएगी, तब इकाई की संख्या हमेशा 1 आएगी, ठीक है, हमेशा 1 आएगी इकाई की संख्या अगर ऑड नंबर पे हो, किसके अलावा, 5 के अलावा, क्योंकि 5 पे कोई भी पावर हो हमेशा क्या आता है, 5। यानी कि अगर मुझे कभी भी दिख जाए 3 की पावर 4 एन, 1 की पावर 4 एन, 7 की पावर 4 एन और 9 की पावर 4 एन, तो मैं आंख बंद करके इकाई की संख्या 1 बता दूंगा। इसी प्रकार से अगर कभी भी मुझे दिख जाए 2 की पावर 4 एन, 4 की पावर 4 एन, 6 की पावर 4 एन और 8 की पावर 4 एन, तो मैं आंख बंद करके यूनिट डिजिट 6 बता दूंगा। सही है, ये एक इंपॉर्टेंट केस था। अब आपके मन में आता है सर सारे केस तो बता दिए, पर अगर ये पावर चढ़ी है जो इन सारे केसेस को फॉलो नहीं करती तब हम क्या करेंगे? चलो देखते हैं कैसे करेंगे। आपके सामने एक एग्जाम्पल लिखा है 33 की पावर 81, 33 की पावर 81। अब मुझे इसे सॉल्व करना है। सर ये ना तो 4 है, ना तो 9 है, ना तो 5 है, ना तो 6 है, ना 0 है, ना 1 है, ना पावर 4 एन के फॉर्म में है। आपने जितने केस बताए थे कोई केस नहीं लग रहा, आप क्या करें? देखो यहां पे एक चीज आपको याद रखनी है, क्या याद रखनी है, आपकी जो साइक्लिसिटी है वो कितने पर चलती है, 4 पर। साइक्लिसिटी हमेशा कितने पर चलती है, 4 पर। मैक्सिमम 4 पे चलती है, हम 4 ही को लेकर चलेंगे। मैक्सिमम अगर 4 पे चलती है हम हमेशा 4 को लेकर चलेंगे। तो मैं क्या करूंगा, इसे 4 से डिवाइड कर दूंगा। 4 से डिवाइड कर दूंगा तो जो भी रिमाइंडर आएगा वो आपको बताएगा कि ये पावर 1 है कि 2 है कि 3 है कि 4। अब यहां पे आपका रिमाइंडर क्या आ रहा है, 1 आ रहा है। यहां पे अगर आपका रिमाइंडर 1 आ रहा है तो हम क्या करेंगे, 3 की पावर 1, ये जो यूनिट डिजिट थी जो भी इसका रिमाइंडर आया वो इसके ऊपर पावर मान ली। 3 की पावर 1 का मतलब 3, आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट तीन सही जवाब, ऑप्शन वन तीन सही जवाब। क्या किया, तैंतीस की पावर इक्यासी था, ठीक है, यहां पे मैंने इसकी इकाई की संख्या ली तीन, इक्यावन को चार से डिवाइड किया, यहां से आपका जो शेषफल आया यानी रिमाइंडर आया वो एक आया, तो तीन की पावर एक मान लिया और तीन की पावर एक का मतलब होता है तीन, तो मुझे पता चल गया यूनिट डिजिट इस केस में ऑप्शन वन तीन सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और कुछ इस पर सवाल। अब मान लीजिए 28 की पावर 878 है, 28 की पावर 878 है, आपको क्या करना है, इकाई की संख्या लेनी है, यहां पर जो है आठ। अब क्या करना है आपको, इसको चार से डिवाइड करना है, तो पूरा डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, लास्ट टू डिजिट डिवाइड कर दो, केवल लास्ट टू डिजिट कर दो, क्योंकि चार की डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते हैं, लास्ट टू डिजिट से, तो चार से डिवाइड करो इसे, चार से ही चला जाएगा कितनी बार, उन्नीस बार, छिहत्तर, और रिमाइंडर देगा दो, और क्या देगा, रिमाइंडर दो, नाइनटीन इंटू फोर सेवेंटी सिक्स होता है, तो आपके पास शेषफल बचा दो, यानी ये हो गया आठ का स्क्वायर, और आठ का स्क्वायर का मतलब होता है चौसठ, यानी इकाई की संख्या आपकी आ गई चार। ऑप्शन सेकंड फोर्थ आपका राइट आंसर हो। क्लियर है बच्चों? चलिए, तो अब ये सवाल वीडियो पॉज करके आप लोग सॉल्व करें, ये सवाल वीडियो पॉज करके आप लोग सॉल्व करें और बताएं इसका आंसर क्या होगा। चलो उम्मीद करते हैं आप सबका आंसर अभी तक आ गया होगा यहां पर। अब देखिए इसे कैसे करेंगे। आठ है, ठीक है, अट्ठारह को चार से डिवाइड किया, रिमाइंडर यानी शेषफल आया दो, तो आठ का स्क्वायर हो गया प्लस आठ के स्क्वायर का मतलब इकाई की संख्या छह, आठ का सॉरी चौसठ यानी इकाई की संख्या चार, आठ का स्क्वायर मतलब चौसठ यानी इकाई की संख्या हो गई चार बच्चों। और चार की पावर आ, मतलब ये क्या है, चार की पावर ग्यारह। आपको पता है चार पर कभी भी ऑड पावर होती है तो हमेशा क्या आता है, फोर आता है, इवन होती है तो सिक्स आता है। अभी क्या है, चार की पावर ग्यारह यानी ऑड है, तो आप क्या करोगे, यहां पर चार लिख दोगे, तो चार प्लस चार आठ हो गया, तो इकाई की संख्या आपकी आ गई ऑप्शन वन एट। तो इकाई की संख्या क्या आ गई, ऑप्शन वन एट। सही है, बड़ी आसानी से अब आप इस तरीके के सवाल सॉल्व कर सकते हो बच्चों। आगे बढ़ते हैं। अगर इन्हीं तरीके के सवालों को थोड़ा कॉम्प्लेक्स कर दिया जाए यानी इक्वेशन के फॉर्म में दे दिया जाए, तब हम इसे कैसे सॉल्व करते हैं, ध्यान से देखिए।
अगर मैं पहले पार्ट की बात करूं, इतने पार्ट की मल्टीप्लिकेशन में आपको पता है चार पर इवन पावर, चार पर इवन पावर यानी यहां से आएगा छह इंटू चार पर ऑड पावर यानी यहां से आएगा चार। छह इंटू चार चौबीस होता है, यानी इधर से इकाई की संख्या अपने पास आ गई फोर, यहां से इकाई की संख्या क्या आ गई पहले दो टर्म से हमारे पास फोर। अब वन पर कुछ भी पावर हो, वन पर कुछ भी पावर हो, हमेशा इकाई की संख्या क्या रहती है वन, हमेशा इकाई की संख्या क्या रहती है वन। अब आ जाते हैं इधर, यहां पे क्या है, इकाई की संख्या है सात, वन फिफ्टी सेवन चार से डिवाइड किया तो आपको पता है चार से छप्पन यानी एक बार, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स यानी यहां से आपका आ जाएगा सात की पावर एक, इसको डिवाइड करने पर रिमाइंडर आएगा वन, तो सात की पावर एक, सात की पावर एक यानी आपके पास इकाई की संख्या आ गई सेवन। आगे बात करते हैं, नौ है, नौ पर इवन पावर, नौ पर इवन पावर जब भी आती है, नौ पर जब भी इवन पावर आती है इकाई की संख्या क्या हो जाती है, इकाई की संख्या आपकी हो जाती है प्लस वन, नौ का स्क्वायर इक्यासी यानी एक। अब पांच पर कुछ भी पावर हो, पांच पर कुछ भी पावर हो, हमेशा क्या आता है पांच आता है, तो ये हो गया माइनस का पांच, चार और एक पांच, माइनस पांच कैंसिल, सात प्लस एक आठ, यानी इकाई की संख्या हो गई आठ। Option one is the right answer. सही है। तो आप लोगों ने इस सवाल को भी बड़ी आसानी से कर लिया होगा, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं। बहुत ही प्यारा सा सवाल था ये भी। अगले कंडीशन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, उम्मीद करते हैं आप सबने इसको ट्राई किया होगा और आप सबको इसको करने में मजा आया होगा। अगर आपका उत्तर आ गया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आया तो देखिए कैसे आएगा उत्तर। ठीक है, अब देखो यहां पे लिखा है चार की पावर एक, चार की पावर एक प्लस नौ का स्क्वायर प्लस चार का क्यूब प्लस नौ की पावर चार, और ये कंडीशन बढ़ती चली जाएगी, चार की पावर निन्यानवे प्लस नौ की पावर सौ। अगर मैं इस इक्वेशन को ध्यान से देखूं तो मुझे पता चल रहा है चार पर हमेशा ऑड पावर आएगी, चार पर हमेशा ऑड पावर आएगी, और चार पे अगर हमेशा ऑड पावर आएगी तो मुझे एक चीज पता है कि चार पर जब भी ऑड पावर आती है तो मेरे पास आता है फोर। चार पर जब भी ऑड पावर आती है तो मेरे पास आता है यूनिट डिजिट में फोर। इसी प्रकार से नौ पर हमेशा इवन पावर आएगी, दो चार छह आठ दस सो ऑन टिल हंड्रेड। और नौ पर जब भी इवन पावर आती है, नौ पर जब भी इवन पावर आती है मेरे पास आता है वन। नौ पर जब भी इवन पावर आती है तो क्या हो जाता है, वन हो जाता है। तो मुझे क्या पता चला, हर दो डिजिट पहले दो नंबर मिलकर पांच बनाएंगे, उसके बाद अगले दो नंबर मिलकर पांच बनाएंगे। तो क्या होगा, ऐसे कितने पेयर बनेंगे, दो दो के पेयर बनेंगे। सौ टर्म है यहां पर, सौ टर्म है, दो दो के पेयर बनेंगे यानी पचास टर्म बनेंगे। अगर पांच पचास बार आएगा तो यूनिट डिजिट क्या हो जाएगी? कोई मतलब नहीं है, इकाई की संख्या जीरो हो जाएगी। इकाई की संख्या क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। पांच पचास बार आएगा यानी पांच इंटू पचास ढाई सौ हो रहा है, ढाई सौ हो रहा है तो इकाई की संख्या क्या हो जा रही है? जीरो हो जा रही है, यानी ऑप्शन वन जीरो आपका सही जवाब, ऑप्शन वन जीरो आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, अगले सवाल पर भी आपका वही कॉन्सेप्ट लगेगा, बस ये मल्टीप्लिकेशन में है। अगर ये मल्टीप्लिकेशन में है तो कैसे करेंगे, वीडियो को पॉज करें, ट्राई करें। अगर आपसे उत्तर आ जाए तो बहुत बेहतरीन, अगर नहीं आए तो अभी हम आपको बताएंगे इसका आंसर क्या होगा बच्चों। चलिए आप लोग ट्राई करिए इसे। उम्मीद करते हैं आप सभी का उत्तर आ गया होगा, पिछले कॉन्सेप्ट पर है। अगर नहीं आया तो देखिए कैसे इसका आंसर आएगा। यहां पे देखिए क्या लिखा है, फोर की पावर वन इंटू नाइन की पावर टू इंटू फोर की पावर थ्री इंटू फोर की पावर नाइनटी नाइन, सॉरी नाइन की पावर, फोर की पावर वन इंटू नाइन का स्क्वायर इंटू फोर की पावर थ्री इंटू फोर की पावर नाइन की power four and so on case चलता जा रहा है। आप देखो फिर से यहां पे चार की पावर एक यानी हमेशा चार आएगा और नौ की पावर दो हमेशा एक आएगा। तो यहां से हमें क्या पता चला, अगर हम दो टर्म मल्टीप्लाई करते हैं, दो टर्म मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास चार आ रहा है, यानी ऐसे चार कितनी बार।